नमस्कार मेरे साथियों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे हिंदी साहित्य यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगी जो दिल्ली विश्वविद्यालय में 2022-23 सत्र में एडमिशन लेने वाले हैं, चाहे वो यूजी कोर्स में एडमिशन ले या पीजी कोर्स में एडमिशन लें। तो आपको दोनों का प्रोसेस बताया जाएगा, सबसे पहले यूजी का बताया जाएगा, फिर पीजी का बताया जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले यूजी का प्रोसेस बताता हूँ। देखिए पिछले सालों से क्या हो रहा था, यहाँ पर यूजी में एडमिशन जो हो रहे थे मेरिट बेस पे लिए जा रहे थे। मेरिट का मतलब है बारहवीं बेस के आपके नंबर देखे जाएंगे, उसके बिहाफ पे आपको यूजी में एडमिशन दिया जाएगा आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग। पर अब दिल्ली विश्वविद्यालय ने अब ऐसा नहीं है, क्योंकि नई शिक्षा नीति जो है 2020 में कही गई थी लागू करने के लिए, पर अब ये 2022 में लागू होगी। इसके अंदर इन्होंने क्लियरिफाई कर दिया है कि जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें अब यूजी कोर्स में जितने भी यूजी कोर्स हैं, जितने की BA programme, BA Hindi honours, BA political science honours, BCom, BCom honours, BSc, BSc physics, ये जितने भी कोर्स हैं अंडर ग्रेजुएट के, इन सभी में अब एंट्रेंस के माध्यम से एडमिशन होगा। क्योंकि आप सभी देख रहे थे कि 95 वाला एक स्टूडेंट्स एक 100% वाला स्टूडेंट 100% वाले का नॉर्थ कैंपस में हो जाता, पर 95 वाले का नॉर्थ कैंपस में नहीं हो पा रहा था, क्योंकि केवल 5% की कमी से। अगर यहाँ पर एंट्रेंस लागू हो जाता है, जिसको अभी नाम दिया जा रहा है CUCT, common university entrance test, तो अगर ये होता है दिल्ली विश्वविद्यालय में तो एक ये होगा, या तो अपना होगा ड्यू का, ड्यू का होगा कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। पर अभी दोनों में से किसी पे एक पे मंजूरी नहीं मिली है, और जैसे ही मंजूरी मिलेगी आपको बताया जाएगा। चैनल पर अगर आप बने रहेंगे तो दिल्ली विश्वविद्यालय की प्रत्येक इन्फॉर्मेशन आपसे नहीं छूटेगी। हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ जाइए। TELEGRAM CHANNEL पर आपको प्रत्येक इन्फॉर्मेशन दिल्ली विश्वविद्यालय की हो या JNU की हो या BHU की हो या AMU की हो या AU की हो, सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी। बिल्कुल, तो हम बात करेंगे आपका एंट्रेंस का प्रोसेस आप समझ गए। अब जो है आपका मेरिट से एडमिशन नहीं होगा, कोई कट ऑफ नहीं आएगी, केवल एंट्रेंस के बिहाफ पे आपको नंबर दिया जाएगा। बात करें हमारे कैंपस, दिल्ली कैंपस में, दिल्ली जो यूनिवर्सिटी है इसमें तीन एक डिवाइड किया गया है कैंपसों को। एक होता है नॉर्थ कैंपस, एक होता है साउथ कैंपस, एक होता है आउट ऑफ कैंपस के कॉलेज। आउट ऑफ कैंपस के कॉलेज के आप बोलेंगे तो आप कौन कौन से कॉलेज बोलेंगे, जैसे कि श्यामलाल कॉलेज हो गया, भीमराव अंबेडकर कॉलेज हो गया, ये आउट ऑफ कैंपस के कॉलेज है। अगर नॉर्थ कैंपस का बोले तो नॉर्थ कैंपस में आप हंसराज, हिंदू, करोड़ीमल खालसा कॉलेज, ये दौलत राम मिरांडा, ये गर्ल्स कॉलेज हैं। तो ये सभी जितने कॉलेज हैं नॉर्थ कैंपस के आएंगे। साउथ की बात करें तो मोतीलाल नेहरू कॉलेज हो गया, शिवाजी कॉलेज हो गया, ये सभी साउथ के कैंपस होते हैं। तो हम बात करेंगे अब जो ये नंबर जब आपके एंट्रेंस के हो जाएंगे तो इन एंट्रेंस के बिहाफ पे आपके नंबर मिलेंगे। एक ये इसमें क्राइटेरिया रख दिया जाएगा कि 100 नंबर का आपका एंट्रेंस हुआ और 100 में से जिसके 80 प्लस या 85 प्लस आएंगे उनको नॉर्थ कैंपस दिया जाएगा, जिनके 70 से 80 के अंदर आएंगे उनको साउथ कैंपस दिया जाएगा, जिनके इससे कम आएंगे उनको आउट ऑफ कैंपस का दिया जाएगा। पर ये अभी कोई मंजूरी नहीं मिली कि किस प्रकार से आपका एडमिशन होगा, पर एक मोटा मोटा ये लगाया जा रहा है कि इस हिसाब से आपका एडमिशन इस बार होने वाला है, क्योंकि पूरा न्यू होगा, क्योंकि नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग होने जा रहा है।
तो कंफर्म है। बात करें अगर ये नई शिक्षा नीति आई तो इसमें ग्रेजुएशन है चार साल की हो जाएगी। अब बोलेंगे आप चार साल की क्यों हो जाएगी, चार साल में क्या फ़ायदा होगा क्या नुकसान होगा? तो फ़ायदा मैं आप सभी को बता दूं, अगर आपने एक साल में ग्रेजुएशन करी, एक साल करने के बाद छोड़ दिया क्योंकि आपकी जॉब लग गई, आपने कुछ कंडीशन के वजह से आपने छोड़ दिया, तो एक साल जो आप करेंगे तो एक साल में आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट से आप जब सेकेंड ईयर या दो तीन साल बाद जब एडमिशन लेंगे फिर से दिल्ली विश्वविद्यालय में, तो उसको एक साल का सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा और दोबारा से फॉर्म फिल करके आप सेकेंड ईयर में दोबारा से एडमिशन ले लोगे। बात करें अगर आप दो दो साल के एडमिशन लेने के बाद आप गैप ईयर कर देते हैं, तीसरे साल में एडमिशन नहीं लेते हैं या छोड़ देते हैं, आपकी जॉब लग जाती है, तो दो साल में आपको मिलेगा डिप्लोमा, क्योंकि अगले साल से चार साल की ग्रेजुएशन होने जा रही है। ध्यानपूर्वक मेरी बातों को सुनना और सभी जो ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सबके पास पहले पहुँच सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दो साल की करोगे तो आपको डिप्लोमा मिलेगा। डिप्लोमा मिलने के बाद अगर आप दो तीन साल बाद फिर से वही करना चाहते हो, एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपकी एक साल और होगी और बाकी तीन साल में आपका पूरा ग्रेजुएशन कंप्लीट होगा। पर ऐसा पहले नहीं था। अगर आपने एक साल करी या दो साल करी या पाँचवें सेमेस्टर में भी छोड़ दी तो पूरे पाँचवें पाँचवें सेमेस्टर आपके, मतलब पाँचवें सेमेस्टर का मतलब ये है कि आपका थर्ड ईयर में आने के बाद पहले सेमेस्टर में आपने छोड़ दिया तो आपकी कोई ग्रेजुएशन का मायने नहीं रखती थी, सारी मना कर दी जाती थी, कोई मान्य नहीं होती थी। पर अब ऐसा मान्य होगा और अगर आपने तीन साल ग्रेजुएशन करी तो तीन साल में तीन साल के अंदर आपको डिग्री प्रोवाइड हो जाएगी। अधिकतर डिग्री ही करते हैं, फोर्थ ईयर का तो रिसर्चर में आ जाता है थोड़ा सा, तो वो नहीं होगा। बाकी अगर आप तीन साल तक करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। समझ गए जितने भी यूजी वाले हैं वो उनका ये प्रोसेस रहने वाला। पीजी की बात करें तो पीजी में अभी तक दिल्ली विश्वविद्यालय में जो प्रोसेस रहने वाला वही रहेगा, क्योंकि नई शिक्षा नीति जो है वो 2020 से लागू करनी थी, पर 2022 में जो नई शिक्षा नीति है वो पीजी में लागू नहीं हो रही है। पीजी का कोई इसके अंदर मतलब मैटर नहीं है, उनको केवल अलग से रखा गया है और उनका नेक्स्ट ईयर से यहाँ पर एंट्रेंस के साथ आपका पार्ट ए, आपका एंट्रेंस तो होता है पार्ट बी का, जिसमें कि अगर आप एम ए हिंदी में एडमिशन लें तो पूरे हिंदी के हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। कोई बच्चे का क्वेश्चन आता है कि भैया हिंदी में मैथ या रीजनिंग या कोई रिसर्चर एप्टीट्यूड कुछ आती है कि नहीं आती, केवल हिंदी आती है। अगर आपने जो ग्रेजुएशन में पढ़ी है वही हिंदी में यहाँ पर एंट्रेंस में पूछ लिया जाता है। एम ए हिंदी की बात करो, जो भी आपका एम ए हिंदी हो, पॉलिटिकल साइंस हो, ज्योग्राफी हो। बस बात करें 2022 के बाद जब एंट्रेंस होने लगेंगे तो यहाँ पे एप्टीट्यूड टेस्ट हो जाएगा। एप्टीट्यूड में आपका मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके पूछी जाएगी। तो अभी तक के लिए इतना ही है कि अभी दिल्ली विश्वविद्यालय ने यही यहाँ पर क्लियर करा है कि हम यूजी कोर्सेज में जितने भी एडमिशन है वो सारे एंट्रेंस के बिहाफ पे लेंगे, पर पीजी में जो एंट्रेंस पिछली साल से होता आ रहा है, जो डी होने वाला है, जो एनटीए कंडक्ट कराती है, वही सारा होने वाला है प्रोसेस। पर दिल्ली विश्वविद्यालय में जो यूजी का कोर्स है पूरा एकदम चेंज हो जाएगा, पूरा हर चीज़ चेंज हो जाएगी। तो सभी जो अपडेट है आपके पास पहले पहुँच सके, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़ से प्लीज़। और TELEGRAM CHANNEL से अगर आप जुड़ेंगे तो सभी इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुँचती रहेगी। कोई आपका डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, आप सभी का डाउट बताया जाएगा। वैसे जो ये न्यू प्रोसेस था मैंने आपको पूरा बता दिया। आगे कोई और आपका आता है सी के रिगार्डिंग या DU के रिगार्डिंग और दिल्ली यूनिवर्सिटी, JNU, BHU, Jamia, DU और सभी यूनिवर्सिटीज़ के कोई भी अपडेट आती है आपको मिलेगी। तो बिल्कुल आज की वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।